Hi everyone, this is Anam, welcome to PhD Jobs and Admission. So आज का लेक्चर हमारा एक बहुत इंपॉर्टेंट सेशन होने वाला है because आज के इस लेक्चर में मैंने काय स्क्वायर टेस्ट पर कुछ इंपॉर्टेंट MCQs आपके साथ डिस्कस करा है जो एग्जाम में जनरली पूछे ही जाते हैं for your upcoming Banaras Hindu University research entrance test. So आज का लेक्चर अगेन बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर है क्योंकि काय स्क्वायर टेस्ट बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है और ये थोड़ा डिफिकल्ट टॉपिक होता है। कई स्टूडेंट्स को समझ में नहीं आता है जल्दी से कि काय स्क्वायर टेस्ट क्या होता है, उसमें किस टाइप के क्वेश्चंस एग्जाम में पूछने के चांसेस होते हैं। तो मैंने आपको इस वीडियो में सारा अच्छे से डिटेल में समझाया है। तो आप इस वीडियो को एक बार जरूर देख लीजिएगा जिससे कि आप एग्जाम में काय स्क्वायर टेस्ट पर अगर कोई भी MCQs आए तो आप उसको ईजिली सॉल्व कर पाओगे। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ कि हमने आपकी प्रिपरेशंस के लिए Research Methodology का कंप्लीट कोर्स लॉन्च करा है जिसमें हम आपको video lectures, notes, mock test और thousand plus practice MCQs PDF provide करते हैं। सो मैं आपको बता दूं, हमारे इस कंटेंट को हमने हमारे एक्सपीरियंस के बेसिस पर और जो एक्चुअल पीएचडी एंट्रेंस एग्जामिनेशन में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो सारे क्वेश्चंस, वो सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हमने हमारे इस कंटेंट में कवर कर रखा है। और कई स्टूडेंट्स का हमें फीडबैक ये आया है कि उनको उनके Research Entrance Test में हमारे इसी कंटेंट से डायरेक्टली एग्जाम में उनको कई क्वेश्चंस पूछे गए थे। सो मैं आपको गारंटी देती हूँ, अगर आप हमारा ये स्टडी मटेरियल परचेस करते हो तो आप कम से कम दिन में Research Methodology की प्रिपरेशन कर सकते हो। और हम हमारे कोर्स में आपको बताते भी हैं किस तरीके से आपको स्ट्रेटेजीज यूज करना है, किस किस टॉपिक पर आपको ज्यादा फोकस रहना है, कौन सा टॉपिक ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, किस टॉपिक पर वेटेज कितना होता है, किस टॉपिक पर आपको कितना टाइम स्पेंड करना है, ये सारी चीजें हमारे इस कोर्स में हम आपको बताते हैं। सो आपके पास अभी भी टाइम है, अगर आप अभी भी इस कोर्स को परचेस करते हो तो आपकी बहुत अच्छी प्रिपरेशन हो जाएगी कम से कम दिन में। So hurry up and grab this opportunity. और हमारे इस कोर्स को परचेस करने के लिए दिए गए स्क्रीन पर जो नंबर आपको नजर आ रहा है इस पर आपको हमें WhatsApp के थ्रू ही कॉन्टैक्ट करना है। नॉर्मल इस, इस नंबर पर आपका कॉल नहीं लगेगा, याद रखिएगा WhatsApp के थ्रू ही आपको हमें कॉन्टैक्ट करना है। And let's begin with the video. हमारे इस Research Methodology के कोर्स में हम आपको full syllabus video lectures, notes, ten full syllabus mock test, thousand plus practice MCQs PDF provide करेंगे in both language Hindi as well as in English. So हमारा जो ये Research Methodology का कंटेंट है ये हमने हमारे एक्सपीरियंस के बेसिस पर और जो एक्चुअल पीएचडी एंट्रेंस एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो सारी चीज़ें हमारे इस Research Methodology के कंटेंट में हमने कवर करे हैं। तो आपको हमारा अगर आप कोर्स परचेस करोगे, अगर आप हमारा कोर्स फॉलो करोगे तो आपको कुछ इस तरीके से हमारे Research Methodology के कंटेंट में आपको प्रिपरेशन करना है कि आपको हमारे जो नोट्स है और जो मॉक टेस्ट को एक वीक में कवर कर लेना है। और ये जो थाउजेंड प्लस MCQs PDF है, थाउजेंड प्लस MCQs PDF ये आप आपके एज अ रिविजन के तौर पर यूज कर सकते हो। आप आपके एग्जाम के एक दिन पहले और अगर आप आपके एग्जाम के इवन फोर टू फाइव आवर्स पहले भी इसको एक बार रीड कर कर चले जाओगे तो आप एग्जाम में इजीली क्वेश्चंस को मार्क कर कर आ जाओगे।
तो मैं आपको गारंटी देती हूँ कि हमारे इसी Research Methodology के कंटेंट से आपको एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। हमारे जो स्टूडेंट्स हैं, हमारे जो बैच के स्टूडेंट्स हैं, उन कई स्टूडेंट्स का फीडबैक है कि उनको हमारे इस Research Methodology के कंटेंट से डायरेक्टली एग्जाम में 10 टू 12 क्वेश्चंस पूछे गए थे। सो, हमारे इस स्टडी मटेरियल को परचेस करने के लिए आपको इस नंबर पर हमें WhatsApp के थ्रू कांटेक्ट करना है। याद रखिए, आपको WhatsApp के थ्रू ही हमें कांटेक्ट करना है। और आप अगर मैसेज करते हो, मैसेज करने के विद इन 15 टू 20 मिनट्स में आपको सारा स्टडी मटेरियल प्रोवाइड कर देंगे। और आप हमारे ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हो जो कि है ग्लोबल ऑनलाइन ऐप। सो इस ऐप पर आपको एक मंथ की वैलिडिटी मिलेगी और अगर आप ऐप पर जाते हो तो आपको डायरेक्टली वहां पर सारा कंटेंट इजीली अवेलेबल हो जाएगा। और ऐप को डाउनलोड करने के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर रखी है, सो वहां से आप हमारे ऐप को एक्सेस कर सकते हो। And let's begin with the video. To determine whether a set of observed frequencies differ from their corresponding expected frequencies, we could apply the. ये निर्धारित करने के लिए कि क्या परीक्षित आवृत्तियों का एक सेट उनकी संबंधित अपेक्षित आवृत्तियों से भिन्न होता है, हम लागू कर सकते हैं। तो इस प्रश्न में हमें क्या पूछा जा रहा है कि ऑब्जर्व फ्रीक्वेंसीज है कुछ और एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसीज है, ये दोनों भी फ्रीक्वेंसीज के बीच का जो डिफरेंस होता है उसे पता लगाने के लिए हम किस टेस्ट का यूज करेंगे, यानी प्रेक्षित आवृत्तियों और अपेक्षित आवृत्तियों के बीच के जो डिफरेंस होता है, उनके बीच का जो डिफरेंस होता है, ये पता लगाने के लिए हम किस परीक्षण का उपयोग करेंगे, हमें ये पता लगाना है इस प्रश्न में। अब हमें समझ में आ गया कि इस प्रश्न में हमें क्या पूछा जा रहा है। अब यहाँ पर हमें पूछा गया है कि एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसीज और ऑब्जर्व फ्रीक्वेंसीज के बीच का डिफरेंस। अब एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसी यानी क्या और ऑब्जर्व फ्रीक्वेंसी यानी क्या, यानी हमें इन दोनों भी वर्ड्स का मीनिंग पता होना चाहिए। अब एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसी मतलब आप जो एक्सपेक्ट करते हैं, आप जो गेस करते हो, और ऑब्जर्व फ्रीक्वेंसी यानी जो आपको रिजल्ट आने पर पता चलते हैं। ओके, अब मैं एग्जाम्पल के थ्रू आपको समझाऊंगी जिससे कि आपको और इजी तरीके से समझ में आ जाए। अब मान लीजिए आपने कुछ एग्जाम देकर आ गया, आपने आपका PhD entrance test देकर आ गया, ओके, तो उसने उस पर आप एग्जाम देकर आ गए, आप आ गए घर पर और आपने देखा कि आपने जो भी क्वेश्चंस मार्क करे थे आपने उसको कैलकुलेट कर कर ये पाया कि आपको जो एग्जाम में मार्क्स मिलने वाले हैं 80% आ रहा है आपके, ठीक है, 80 क्वेश्चंस आपके करेक्ट आए, लेकिन रिजल्ट आने पर आपको पता चला कि आपके 70 क्वेश्चंस करेक्ट आए। ओके, यानी यहाँ पर आपने क्या एक्सपेक्ट करा था कि आपके 80 जो क्वेश्चन है ये करेक्ट आए हैं, ओके, लेकिन आपको जो एक्चुअल रिजल्ट मिल रहा है उसमें आपको पता चल रहा है कि आपको 70 मार्क्स मिले हैं, 70%, ओके, और 70 क्वेश्चंस आपके करेक्ट आए हैं। तो यहाँ पर इन दोनों फ्रीक्वेंसीज के बीच का जो डिफरेंस होगा ये पता लगाने के लिए हम काय स्क्वायर टेस्ट का यूज करते हैं, यानी काय स्क्वायर परीक्षण का हम यूज करेंगे। अब याद रखिएगा chi square test, काय स्क्वायर टेस्ट और काय स्क्वायर परीक्षण जो होता है ये आप वन और टू सैंपल्स पर अप्लाई नहीं करते हो, ये ज़्यादा सैंपल्स पर अप्लाई करा जाता है। ओके, सो ये आपको मैंने जो एग्जांपल दिया है बस ये समझने के लिए दिया था कि एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसीज जो होती है और ऑब्जर्व फ्रीक्वेंसीज जो होती है ये क्या होती है एक्चुअल में, ठीक है। अब हम देखते हैं काय स्क्वायर टेस्ट हम किस लिए यूज करते हैं, काय स्क्वायर टेस्ट का उपयोग हम क्यों करते हैं। अब काय स्क्वायर टेस्ट याद रखिए ज्यादा सैंपल्स पर करा जाता है, फिर से मैं रिपीट कर रही हूँ, ठीक है। और काय स्क्वायर टेस्ट जो होता है हम एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसीज और ऑब्जर्व फ्रीक्वेंसीज के बीच का डिफरेंस फाइंड आउट करने के लिए करते हैं। अब हम एग्जाम्पल लेते हैं, बहुत अच्छी एग्जाम्पल है, आपको ध्यान से आपको फोकस रहकर सुनना है, आप कभी नहीं बोलोगे कि काय स्क्वायर टेस्ट क्या होता है और आपका गुडनेस ऑफ फिट क्या होता है। अब यहाँ पर मान लीजिए आपके पास thousand set of question papers है, ओके। अब यहाँ पर आपको स्टडी करना है, आपको ये देखना है कि थाउजेंड जो क्वेश्चन पेपर्स है और जो एग्जामिनर ने डिजाइन करे हैं उनमें क्या एग्जामिनर बायस है किसी ऑप्शन की तरफ, यानी आपको ये देखना है कि थाउजेंड क्वेश्चन पेपर में जो क्वेश्चंस है उनके आंसर्स के ऑप्शन ए में ज्यादातर है या फिर ऑप्शन बी में ज्यादातर है। मान लीजिए आपको ये देखना है कि आपने ये पाया कि जो एग्जामिनर का बायस है वो है ऑप्शन बी पर, क्योंकि हर एक क्वेश्चन का ज्यादातर क्वेश्चंस का आंसर ऑप्शन बी में आपको मिल रहा है। सो आपको ये स्टडी करना है यहाँ पर, ओके। तो आप क्या करोगे, आपने थाउजेंड क्वेश्चन पेपर का सेट ले लिया। अब थाउजेंड क्वेश्चन पेपर है तो आप पूरे क्वेश्चन पेपर पर स्टडी नहीं करोगे, आप क्या करोगे, इसको सैंपल लोगे। सैंपल में आपने क्या करा, हंड्रेड क्वेश्चन पेपर रख लिया, ओके, हंड्रेड क्वेश्चन पेपर आपने रख लिया। अब आप क्या करोगे, इस हंड्रेड क्वेश्चन पेपर्स को आप कुछ एक्सपेक्ट कर सकते हो, आप कुछ गेस कर सकते हो कि हो सकता है कि एग्जामिनर का बायस कुछ ऑप्शन पर हो सकता है, या फिर हो सकता है कि एग्जामिनर का कुछ बायस नहीं होगा, हर एक ऑप्शन को प्रॉपर चांस मिला होगा, यानी हर एक जो क्वेश्चन है उनमें जो ऑप्शंस पूछे ऑप्शन का आंसर होगा उनका प्रॉपर वेटेज होगा, ओके। अब यहाँ पर आपने क्या करा, कुछ एक्सपेक्ट कर लिया, ओके, आपने कुछ एक्सपेक्ट कर लिया। अब किस तरीके से आप एक्सपेक्ट करोगे, मान लीजिए फोर ऑप्शन है A B C and D questions के, तो आप आप एक्सपेक्ट क्या कर रहे हो यहाँ पर कि हो सकता है ट्वेंटी फाइव परसेंट जो क्वेश्चंस होंगे उनका आंसर ऑप्शन ए होगा। इसी तरीके से twenty five percent option B हो सकता है क्वेश्चंस का आंसर, उसी तरीके से twenty five percent option C and twenty five percent option D हो सकते हैं क्वेश्चंस के आंसर। अब ऑब्जर्व फ्रीक्वेंसीज क्या हो सकती है, यानी आप क्या करोगे, एनालाइज करोगे, उस पर स्टडी करोगे, और स्टडी करने के बाद आपने ये पाया कि थर्टी क्वेश्चंस जो है, थर्टी परसेंट जो क्वेश्चंस है और थर्टी क्वेश्चंस के जो आंसर्स है वो ऑप्शन ए है।
35% यानी 35 क्वेश्चंस जो है उनके आंसर्स ऑप्शन बी में प्रेजेंट है। उसी तरीके से आपने ऑप्शन सी देखा 15% यानी 15 क्वेश्चंस के आंसर्स ऑप्शन सी है और उसी तरीके से 20 क्वेश्चंस के आंसर ऑप्शन डी है। तो यहाँ पर आप क्या देख रहे हो, ये जो ऑब्जर्व फ्रीक्वेंसी है ये एक्चुअल में आए हैं या फिर बाय चांस आए हैं। ओके, एक्चुअल में क्या रिसर्चर ने यहाँ पर एक्चुअल में ऐसा दिया है कि या फिर रिसर्चर का बायस किसी एक ऑप्शन पर है, आप ये देखोगे। ओके, अब कई बार क्या होता है एग्जामिनर का बायस हो जाता है किसी ऑप्शन पर, जिसकी वजह से कई लोग उस एग्जाम को क्रैक कर पाते हैं। ओके, अब यहाँ पर ये स्टडी करना है। अब यहाँ पर जो आपकी ऑब्जर्व फ्रीक्वेंसीज आ रही है, ओके, आपके यहाँ पर जो ऑब्जर्व फ्रीक्वेंसीज आ रही है जो है 30, 35, 15 एंड 20। तो यहाँ पर आप क्या देखोगे, ये बाय चांस आ रही है या फिर रिसर्चर ने, यानी रिसर्चर ने ऐसे ही दे दिया या फिर रिसर्चर का बायस है किसी ऑप्शंस की तरफ। ये देखने के लिए इन दोनों जो फ्रीक्वेंसीज है उनके बीच का डिफरेंस फाइंड आउट करने के लिए आप किस टेस्ट का यूज करोगे, किस परीक्षण का यूज करोगे, काय स्क्वायर टेस्ट, जिसे हम गुडनेस ऑफ फिट भी कहते हैं। सो इस प्रश्न का आपका सही उत्तर हो जाएगा विकल्प बी, काय स्क्वायर परीक्षण और काय स्क्वायर टेस्ट। सो याद रखिएगा एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसीज और ऑब्जर्व फ्रीक्वेंसीज के बीच का जो डिफरेंस होता है ये पता लगाने के लिए हम काय स्क्वायर टेस्ट यानी काय स्क्वायर परीक्षण का यूज करेंगे। अब हम देखते हैं अगला प्रश्न। How many degrees of freedom will be present? स्वतंत्रता की कितनी डिग्री मौजूद होगी? सो, इस प्रश्न में हमें पता लगाना है कि डिग्री ऑफ फ्रीडम कितनी होगी। इस टेबल को रीड करके, इस टेबल का यूज कर हमें बताना है कि डिग्री ऑफ फ्रीडम यानी स्वतंत्रता की कितनी डिग्री मौजूद होंगी। इस टेबल की हेल्प से हमें ये पता लगाना है। सो डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या होता है, ये कौन सा टर्म है, ये कहाँ से आया है? सो, उसके लिए जैसे कि हम काय स्क्वायर टेस्ट पढ़ रहे पढ़ रहे हैं यानी गुडनेस ऑफ फिट पढ़ रहे हैं। तो काय स्क्वायर टेस्ट में एक टर्म होता है जिसे हम कहते हैं डिग्री ऑफ फ्रीडम। अब डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या होता है उससे पहले आपको पता होना चाहिए कि काय स्क्वायर टेस्ट जो होता है उसका फॉर्मूला क्या होता है। सो, उसकी हेल्प से हम देखेंगे कि डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या होगा। ओके, तो काय स्क्वायर टेस्ट का फॉर्मूला क्या होता है, काय स्क्वायर का कुछ इस टाइप से सिंबल होता है, उसका फॉर्मूला होता है summation observed frequency minus expected frequency the whole square divided by expected frequencies. Okay, अब यहाँ पर हमने फॉर्मूला लिख लिया काय स्क्वायर। हम देखते हैं काय स्क्वायर टेस्ट हम किस लिए यूज करते हैं, ऑब्जर्व फ्रीक्वेंसीज और एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसीज के बीच का डिफरेंस को पता लगाने के लिए हम काय स्क्वायर टेस्ट यूज करते हैं और ये काय स्क्वायर का काय स्क्वायर टेस्ट का सिंबल है। ओके, अब सबमिशन का मतलब क्या होता है, इस साइन का मतलब होता है एडिशन। ओके, इस साइन का मतलब होता है एडिशन, यानी आपको ऐड करना होता है सारे चीजों को, आप सारे वैल्यूज पुट करते हो और उसमें आपको ऐड करना होता है। ओ आई का मतलब होता है आपकी ऑब्जर्व्ड फ्रीक्वेंसी, जैसे कि इस टेबल में हमें एक कॉलम दिया गया है। ई आई का मतलब होता है एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसीज। ओके, सो ये हो गया आपका काय स्क्वायर टेस्ट का फॉर्मूला, जिसमें हमने यहाँ पर जो भी टर्म्स है इस फॉर्मूले में हर एक टर्म को हमने देख लिया, सबमिशन, ओ आई, ई आई क्या होता है। ओके, अब हमने ये देख लिया काय स्क्वायर टेस्ट। अब आपको देखना है degree of freedom. So chi square test में एक टर्म होता है जिसे हम कहते हैं डिग्री ऑफ फ्रीडम। ओके, यानी फ्रीडम जिसको हम फ्रीली कुछ कर सकते हैं। फ्रीडम का मतलब क्या होता है? जिसको हम फ्रीली मूव कर सकते हैं, जिसको हम फ्रीली कुछ कर सकते हैं। सो ये तो आपको समझ में आ जाएगा। डिग्री ऑफ फ्रीडम का मतलब क्या होता है, याद रखिएगा कि आपके पास कुछ सैंपल साइज होते हैं। जैसे कि यहाँ पर इस टेबल में इन्होंने क्या पता लगाया कि Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday, ये कुछ सेवन डेज है। ओके, और सेवन डेज में कितने बच्चे स्कूल आ रहे हैं, मान लीजिए यहाँ पर इन्होंने, हम एग्जांपल लेते हैं कि सेवन डेज में कितने बच्चे स्कूल आ रहे हैं। ओके, सो यहाँ पर उन्होंने क्या ऑब्जर्व करा, हर दिन पर मंडे के दिन टू फोर्टी सिक्स, ट्यूसडे के दिन टू फोर्टी सिक्स, यानी सेम बच्चे इतने आ सकते हैं। हाँ, इनका ये एक्सपेक्टेशन है कि रोज इतने बच्चे आना चाहिए। लेकिन जो ऑब्जर्व फ्रीक्वेंसीज है, यानी यानी मान लीजिए टीचर टीचर ने अटेंडेंस लिया होगा और उसके बाद उनको पता चला कि रोज इतने इतने बच्चे आ रहे हैं। ओके, तो ये हो गया मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे और फ्राइडे, सैटरडे, संडे। सो इन दिनों में इतनी अटेंडेंस है बच्चों की। ओके, तो ये क्या हो गए हमारे, ये हो गए हमारे सैंपल्स। सैंपल्स पर हम स्टडी करते हैं। ओके, काय स्क्वायर टेस्ट में आप क्या करोगे, सैंपल्स पर जैसे हमने पिछले भी प्रश्न में देख लिया, क्या करा था हमने, थाउजेंड क्वेश्चन पेपर के सेट थे, उसमें से हमने हंड्रेड ले लिया था। सो उसी तरीके से यहाँ पर जो आपके डेज होते हैं वीक में, उस पर स्टडी करी गई है। सो यहाँ पर ये क्या हो गया आपके, ये सैंपल हो गए। सो सैंपल सैंपल साइज जिसको हम स्मॉल एन से लिखते हैं। ओके, डिग्री ऑफ फ्रीडम का फॉर्मूला क्या होगा, सैंपल साइज यानी स्मॉल एन। अब जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हो काय स्क्वायर टेस्ट में ये जो फॉर्मूला है, यहाँ पर आपके पास ये जो फॉर्मूला है ये सिंगल फॉर्मूला है। ओके, यहाँ पर और कुछ दूसरी क्वांटिटी प्रेजेंट नहीं है, ये एक ही वेरिएबल है इसमें। मान लीजिए ये टोटल ये पूरा एक्स वेरिएबल है, दूसरा वेरिएबल आपके पास प्रेजेंट नहीं है। तो यहाँ पर आपके पास क्या चांस होगा, एक ही चांस होगा कि आप किसी एक वैल्यू को फाइंड आउट कर सकते हो अगर आपको कोई एक वैल्यू फाइंड करना है। ओके, आपको क्या हो सकता है इस केस में, ओ आई ई आई पता होगा यानी ऑब्जर्व फ्रीक्वेंसीज और एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसीज पता होगा, आपको काय स्क्वायर टेस्ट यूज निकालना होगा। समटाइम्स आपको काय स्क्वायर टेस्ट दिया होगा, observe frequencies, expected frequency expected frequencies दिया होगा, आपको ऑब्जर्व निकालना होगा। तो ऐसा यहाँ पर आप क्या कर सकते हो, आपके पास सिर्फ एक ही चांस होता है जिसको आप मूव कर सकते हो, जिस पर आपका फ्रीडम हो सकता है।
इसीलिए यहाँ पर माइनस वन है, यानी एक चांस है आपके पास कि एक आप उससे पता लगाओ, एक ही चांस होता है कि आपके पास कोई एक ही वेरिएबल का आप पता लगाते हो। यहाँ पर क्योंकि एक ही वेरिएबल है, इस और जो फॉर्मूला है काय स्क्वायर टेस्ट का जो फॉर्मूला है यहाँ पर सिर्फ एक ही वेरिएबल है। ओके, तो यहाँ पर समझना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन आपको ये तो समझ में आ जाएगा कि यहाँ पर सिर्फ एक ही वेरिएबल है। ओके, यानी एक ही चांस है कि आप यहाँ पर एक ही वैल्यूज को फाइंड आउट कर सकते हो, इसलिए यहाँ पर आ जाएगा माइनस वन। एन क्या होता है आपका सैंपल साइज और माइनस वन ये होता है आपका degree of freedom. Degree of freedom का मतलब होता है सैंपल साइज माइनस आपके पास एक चांस होता है कि कोई एक वेरिएबल की वैल्यू फाइंड आउट करे। अब यहाँ पर ये सारे क्या हो गए हमारे सैंपल्स, क्योंकि हमने इन सारे डेज को पता लगा, इन सारे डेज पर हमने स्टडी करी, मंडे के दिन कितने आ रहे, ट्यूसडे के दिन कितने आ रहे। तो यहाँ पर Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday to Sunday. So यहाँ पर कितने दिन हो गए टोटल सेवन डेज हो गए। ओके, सेवन माइनस वन करोगे तो आपको क्या मिल जाएगा सिक्स। सो यहाँ पर डिग्री ऑफ फ्रीडम की आपकी क्या वैल्यू आने वाली है, करेक्ट आंसर यहाँ पर आ जाएगा आपका option C six. Okay, so यहाँ पर डिग्री ऑफ फ्रीडम का वैल्यू आ जाएगा आपका six. Next, the shape of the chi square distribution is, chi square वितरण का आकार डैश है। सो, इस प्रश्न में पता लगाना है कि काय स्क्वायर का वितरण, काय स्क्वायर वितरण का आकार कैसा होता है, यानी काय स्क्वायर डिस्ट्रीब्यूशन का शेप किस तरीके से होता है। लेफ्ट स्क्यूड होता है, यानी बाएं तरफ आपका डेटा ज्यादा प्रेजेंट होता है, इंफॉर्मेशन बाएं साइड में ज्यादा प्रेजेंट होगी। राइट स्क्यूड यानी दाएं साइड में आपका डेटा ज्यादा प्रेजेंट होगा, राइट तरफ आपका डेटा ज्यादा प्रेजेंट होगा, या फिर यूनिमॉडल होगा यानी सिमेट्रिकल। यूनिमॉडल का मतलब क्या होता है, जिसमें आपके डेटा में एक पीक हो, यानी कुछ इस टाइप का आपका डेटा दिखेगा और सिमेट्रिकल होगा। बाय मॉडल का मतलब क्या होता है, जिसमें आपके दो पीक्स होंगे और दोनों भी सिमेट्रिकल होंगे, कुछ इस टाइप से। ओके, तो ये होता है यूनिमॉडल और बाय मॉडल कि आपका डेटा ऐसा होता है, आपका काय स्क्वायर का डिस्ट्रीब्यूशन है कौन से शेप का होता है, हमें ये पता लगाना है। सो याद रखिएगा, ये जो आपको क्वेश्चन पूछा गया है, ये जो आपको प्रश्न यहाँ पर पूछा गया है, ये फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है, इसमें आपको कुछ समझना नहीं है, आपको बस पता होना चाहिए कि जो डिफरेंट डिफरेंट डिस्ट्रीब्यूशंस होते हैं उनके आपको नाम पता होना चाहिए, उसकी मीनिंग पता होना चाहिए, बस इतना ही है यहाँ पर। ओके, अब काय स्क्वायर डिस्ट्रीब्यूशन जो होता है उसका शेप होता है राइट स्क्यूड, यानी दाएं तरफ आपका जो डेटा होगा, डिस्ट्रीब्यूशन के दाएं साइड में आपका जो डेटा होगा वो ज्यादातर डेटा दाएं तरफ दाएं तरफ प्रेजेंट होता है। अब किस तरीके से, तो यहाँ पर हम एक डायग्राम देख लेते हैं। तो यहाँ पर positive skew, okay, positive skew यहाँ पर देखना है आपको, पॉजिटिव स्क्यू इस डायग्राम में, पॉजिटिव यानी राइट, राइट स्क्यूड, जिसमें आपका जो डेटा होता है यहाँ पर राइट साइड में ज्यादातर डेटा आपका प्रेजेंट होगा। इसीलिए आप देख रहे हो इस फिगर में आपका जो मीन है, इस फिगर में जो मीन है ये भी राइट साइड में लाई कर रहा है।
मीन क्या होता है? एवरेज वैल्यू, यानी ज्यादातर वैल्यू कहाँ पर लाई कर रही है आपकी, वो आपका मीन बताता है। इसके पहले भी कई लेक्चर्स में मैंने आपको बता दिया मीन क्या होता है। मीन यानी एवरेज वैल्यू, ज्यादातर वैल्यू आपकी कहाँ लाई कर रही है डेटा में। ओके, तो मीन है यानी आपका यहाँ पर राइट साइड में ज्यादा डेटा प्रेजेंट है, इसीलिए मीन भी यहाँ पर लाई करता है। ओके, राइट स्क्यूड का मतलब क्या होता है? आपका जो डेटा है यहाँ पर राइट साइड में ज्यादातर लाई करता है, ज्यादातर डेटा आपका राइट साइड में लाई करता है, लेकिन आपका जो पीक है ये लेफ्ट साइड की तरफ तरफ टिल्टेड होता है, लेकिन ज्यादा डेटा इस रीजन में लाई करता है। सो इससे हम कहते हैं राइट स्क्यूड और पॉजिटिव स्क्यूड भी हम कहते हैं। सो, याद रखिएगा, फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है, बस इतना ही याद रखना है। काय स्क्वायर डिस्ट्रीब्यूशन का जो शेप होता है ये राइट स्क्यूड होता है, यानी दाएं तरफ ज्यादा डेटा आपको मिलेगा। ओके, सो इस प्रश्न का आपका सही उत्तर हो जाएगा विकल्प बी, दाएं तिरछा यानी राइट स्क्यूड। अगला प्रश्न, Which of the following values of the chi-square distribution cannot occur? Chi-square वितरण का निम्नलिखित में से कौन सा मान नहीं हो सकता है? सो, इस प्रश्न में हमें क्या पूछा जा रहा है कि काय स्क्वायर वितरण का यानी काय स्क्वायर डिस्ट्रीब्यूशन के दिए गए विकल्पों में से कौन सा एक ऐसा विकल्प है जो नहीं हो सकती, कौन सी वैल्यू नहीं हो सकती है काय स्क्वायर डिस्ट्रीब्यूशन में, कौन सी वैल्यू अकर नहीं हो सकती है, ये हमें पता लगाना है। अब इस प्रश्न को सॉल्व करने के लिए आपको काय स्क्वायर काय स्क्वायर का जो फॉर्मूला है ये आपको पता होना चाहिए। काय स्क्वायर टेस्ट का जो फॉर्मूला है ये आपको पता होना चाहिए। अब फॉर्मूला जैसे मैंने आपको बता दिया था, आपको समझा दिया था बहुत अच्छी तरीके से फॉर्मूला किस तरीके से होता है। सो याद रखिएगा, काय स्क्वायर का फॉर्मूला होता है chi square summation of O I यानी ऑब्जर्व्ड फ्रीक्वेंसीज माइनस ई आई यानी expected frequencies the whole square divided by E I. तो ये होता है आपके काय स्क्वायर डिस्ट्रीब्यूशन का और काय स्क्वायर टेस्ट का फॉर्मूला। अब यहाँ पर हमें पूछ रहा है इस प्रश्न में कि कौन सी वैल्यूज दिए गए ऑप्शंस में से नहीं हो सकती है। ओके, अब मान लीजिए यहाँ पर देखिए, जैसे कि आप हर एक नंबर जो है ये पॉजिटिव में है, यहाँ पर आपको एक भी ऐसा नंबर नहीं दिखेगा जो नेगेटिव में है। सो O I minus E I ये माइनस में है, लेकिन यहाँ पर स्क्वायर है। किसी भी नंबर का अगर आप स्क्वायर लेते हो, अगर वो माइनस में भी है तो वो ऐड यानी आपको एडिशन में मिलता है, माइनस साइन निकल जाती है। जब भी आप किसी नंबर का स्क्वायर करते हो तो यहाँ पर माइनस साइन निकल जाएगी। अब जैसे मान लीजिए यहाँ पर मैं आपको कुछ वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर कर बता देती हूँ। मान लीजिए यह है chi square, okay, summation of O I, मान लीजिए ओ आई है आपका फोर माइनस ई आई, एक्सपेक्टेड आपका है मान लीजिए टेन। ओके, आपने एक्सपेक्ट करा टेन, लेकिन आपको रियल में वैल्यू मिल रही है four, square divided by E I जो कि है टेन। ओके, हमने यहाँ पर लिख लिया।
हम summation of six square minus six आएगा क्योंकि यहाँ पर जो है टेन है, ओके, टेन बड़ा नंबर है इसलिए माइनस सिक्स आएगा divided by ten. So minus six का अगर आप स्क्वायर लेते हो जो कि होता है थर्टी सिक्स, सो यहाँ पर आपको पॉजिटिव वैल्यू मिल जाएगी, ओके, डिवाइडेड बाय टेन। यहाँ पर आपको क्या मिल रही है, पॉजिटिव वैल्यू मिल रही है, ओके, यहाँ पर पॉजिटिव वैल्यू मिल रही है आपको। आप जितने भी अगर आप जितना भी ज्यादा आपको नंबर मिल जाए, जितना भी नेगेटिव में नंबर मिल जाए, उसको अगर आप सॉल्व करते हो तो यहाँ पर आपको क्या मिल रही है, पॉजिटिव वैल्यू मिलती है। तो याद रखिएगा काय स्क्वायर डिस्ट्रीब्यूशन की नेगेटिव वैल्यू कभी नहीं हो सकती है। तो यहाँ पर जैसे कि हमें ऑप्शन ए में नेगेटिव वैल्यू दी गई है, चाहे वो हंड्रेड आ सकता है, थाउजेंड आ सकता है, टेन थाउजेंड आ सकता है, लेकिन minus one, minus two, minus में अगर जितने भी वैल्यूज है ये आपकी नहीं हो सकती है काय स्क्वायर काय स्क्वायर डिस्ट्रीब्यूशन की। ओके, सो इस प्रश्न का आपका सही उत्तर हो जाएगा जो कौन सी वैल्यू है जो काय स्क्वायर डिस्ट्रीब्यूशन की नहीं हो सकती है, वो हो सक, होती है माइनस में जो वैल्यूज होती है। सो इस प्रश्न का आपका सही उत्तर हो जाएगा विकल्प ए। अगला प्रश्न, What must be true about the expected values in a chi-square test? Chi-square परीक्षण में अपेक्षित मूल्यों के बारे में क्या सत्य होना चाहिए? सो, इस प्रश्न में हमें क्या पूछा जा रहा है कि काय स्क्वायर टेस्ट में जो एक्सपेक्टेड वैल्यूज है उसके बारे में क्या सही है। काय स्क्वायर टेस्ट में एक्सपेक्टेड वैल्यू जो होती है उसका मूल्य, उसकी वैल्यूज क्या होनी चाहिए? क्या टू होनी चाहिए, ग्रेटर देन टू होनी चाहिए, ग्रेटर देन और इक्वल टू फाइव होनी चाहिए, ग्रेटर देन और इक्वल टू टेन होनी चाहिए और ग्रेटर देन और इक्वल टू थर्टी होनी चाहिए, क्या होनी चाहिए? सो, यहाँ पर याद रखिए फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है, ये रूल है काय स्क्वायर टेस्ट का, ये कुछ रूल है, ये आपको पता होना चाहिए कि कितने सैंपल्स पर आपको स्टडी करनी चाहिए, कि क्या आपके वैल्यूज का कितने होने चाहिए, ये एक रूल है। यहाँ पर आपको कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, आपका कोई इस क्वेश्चन के लिए एक्सप्लेनेशन नहीं है जिसको आपको समझना है। बस आपको इतना याद रखना है कि काय स्क्वायर टेस्ट में जो एक्सपेक्टेड वैल्यूज होती है आपकी, ये ग्रेटर देन और इक्वल टू फाइव होना चाहिए, फाइव से ज्यादा और इक्वल टू फाइव होनी चाहिए, आपको याद रखना है। सो एक्सपेक्टेड वैल्यूज जो होती है काय स्क्वायर डिस्ट्रीब्यूशन में, यानी अपेक्षित मूल्य जो होते हैं उनके जो वैल्यूज होती हैं ये फाइव से फाइव के इक्वल होनी चाहिए और फाइव से ज्यादा होनी चाहिए, फाइव से बड़ी वैल्यू होनी चाहिए। और जिसमें यहाँ पर आपको याद रखना है, जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में बताया था आपको कि काय स्क्वायर टेस्ट में आपके जो डिस्ट्रीब्यूशंस होते हैं, आपके जो सैंपल्स होते हैं जिस पर आप स्टडी कर रहे हो, उनकी साइज ज्यादा होती है, उनकी साइज ज्यादा होनी चाहिए। आप काय स्क्वायर टेस्ट का अगर उपयोग कर रहे हो, अगर आप काय स्क्वायर टेस्ट यूज कर रहे हो तो आप एक दो सैंपल पर स्टडी करने के लिए नहीं करते हो। काय स्क्वायर टेस्ट ज्यादातर सैंपल्स पर स्टडी करी जाती है, बहुत ज्यादा बड़े बड़े सैंपल्स पर काय स्क्वायर टेस्ट के बेसिस पर ही, काय स्क्वायर टेस्ट का यूज कर कर ही स्टडी करी जाती है।
सो ये भी एक फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है, ये भी आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है और ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है कि काय स्क्वायर टेस्ट के में जो एक्सपेक्टेड वैल्यूज होती है, जो आप एक्सपेक्ट कर रहे हो, तो वो वैल्यूज होनी चाहिए ग्रेटर देन और इक्वल टू फाइव। ये रूल है आपका, बस यहाँ पर आपको इतना ही याद रखना है। सो इस प्रश्न का आपका सही उत्तर हो जाएगा विकल्प बी। दैट्स इट एंड आज के लिए बस इतना ही and thank you for watching this video.